इस tutorial में हम बात करेंगे कि कैसे हम एक वेरिएबल को डिक्लेयर करते हैं और कैसे हम उसको इनिशियलाइज़ करते हैं और ऑल्सो हम उसको यूज़ कैसे करते हैं। अगर हम देखें एक simple variable declaration int my age. इसमें पहला वर्ड जो होता है वो जनरली डिफाइन करता है इस वेरिएबल के टाइप को, और second is my age. My age ये डिफाइन करता है कि जो वेरिएबल है हमारा, उस वेरिएबल का आइडेंटिफायर क्या है बेसिकली। अब अगर हम इसको पढ़ें दोबारा तो इंट my age, यानी मैंने एक वेरिएबल डिक्लेयर करा है जिसका नाम है my age और जो कि है इंट टाइप का, यानी इंटीजर टाइप का। इसका मतलब है कि my age के अंदर अगर हम कोई वैल्यू स्टोर करेंगे तो वो एक इंटीजर टाइप की होगी, और अगर ये कुछ और होगी जैसे कि बूलियन, तो हमारा कंपाइलर हमको एरर दे देगा। ठीक है, और अब हम चलते हैं इस लाइन में, तो हमने सिर्फ एक वेरिएबल को डिक्लेयर करा है। अगर हम नेक्स्ट लाइन में चलें तो हम नेक्स्ट लाइन में देखते हैं मैंने एक एज नाम का वेरिएबल डिक्लेयर करा है जो कि अगेन एक इंटीजर है जिसकी वैल्यू है आपकी 30। यानी इस लाइन में हमने वेरिएबल को साथ में वेरिएबल के डिक्लेरेशन के साथ ही साथ उसकी वैल्यू भी स्पेसिफाई कर दी है। अगर हमको एक से ज़्यादा वेरिएबल्स एक ही टाइप के डिफाइन करने होते हैं तो हम बेसिकली उसको कॉमा सेपरेशन के साथ कर सकते हैं। जैसे कि इस लाइन में हमने डिफ़ाइन करा है कि डमी 1, डमी 2, डमी 3 नाम के तीन वेरिएबल्स हमने डिफ़ाइन करे हुए हैं जो कि इंटीजर टाइप के हैं, तो सब के सब ये हमने एक ही लाइन में डिफ़ाइन कर दिए हैं। उसके बाद अब अगर हमको एक वेरिएबल को जो हमने पहले डिफ़ाइन करा है उसको यूज़ करा है या यूज़ करना है तो हम डायरेक्टली उसको असाइनमेंट ऑपरेटर से उसकी वैल्यू को सेट कर सकते हैं। असाइनमेंट ऑपरेटर यानी इक्वल्स टू ऑपरेटर से हम इसकी वैल्यू को सेट कर सकते हैं। और साथ ही साथ इसके अंदर अगर हमको कोई ऑपरेशन करना है यानी प्लस माइनस, तो कोई भी ऑपरेटर जो इस पर्टिकुलर डेटा टाइप के साथ सपोर्टेड है हम उसको यूज़ कर सकते हैं इसकी वैल्यू को मॉडिफाई करने के लिए। एक चीज़ नोट करने वाली बात यह है कि java में कुछ रिजर्व कीवर्ड्स होते हैं like while, for, case, switch. So हम आइडेंटिफायर का नाम इन रिजर्व कीवर्ड से नहीं यूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा we are free कि हम कुछ भी नाम रखें। Basically there are few other naming conventions की ये इंटीजर से शुरू नहीं होना चाहिए, तो ये हमको कन्वेंशंस फॉलो करनी होती हैं। Thank you.